E point builds a desire for learning.
Hello friends, मैं हूं Avinash dewangan और epoint चैनल में आप सबका स्वागत है। तो आज हम CSIR NET के ऑनलाइन कोर्सेज को आगे बढ़ाएंगे, जिसमें हम रियल एनालिसिस के टॉपिक नंबर 4 यानी कि limit of a sequence, series and function की प्रीवियस ईयर के टॉपिक वाइज क्वेश्चंस पे हम डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, जिसमें कि हमारे ये पार्ट 5 है। इससे पहले हमने 4 पार्ट और निकाल चुके हैं, जिसमें प्रीवियस ईयर के बहुत सारे क्वेश्चंस को हमने डिस्कस किया है। ठीक है, तो अगर आप हमारे उस वीडियोस को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है, वहां से आप वो सारे वीडियोस को देख सकते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन आंसर सेशन जो है। क्वेश्चन नंबर देखते हैं हम, जिस जो कि जून 2011 में पूछा गया है और ये पार्ट सी के क्वेश्चन है। ठीक है, पार्ट सी में क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन क्या है, which of the following is are correct. ये स्टेटमेंट इतने सारे हैं, इसमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट स्टेटमेंट है वो हमको बताना है। पार्ट सी के क्वेश्चन है, इसलिए more than one option correct हो सकते हैं। तो फर्स्ट क्या है, n log 1 plus 1 upon n plus 1 tends to 1 as n tends to infinite. मतलब कि जब हम n tends to infinite रखते हैं तो क्या इसकी वैल्यू टेंड्स टू 1 हो रही है, ये हमको चेक करना है। सेकंड में n tends to infinite के लिए क्या इसकी वैल्यू टेंड्स टू 1 हो रही है। थर्ड में n tends to infinite के लिए क्या इसकी वैल्यू टेंड्स टू 1 हो रही है, या n tends to infinite के लिए क्या इसकी वैल्यू टेंड्स टू 1 हो रही है, ये हमको चेक करना है। ठीक है, तो एक एक करके सारे हम ऑप्शंस को चेक करेंगे। ठीक है, तो उसका सॉल्यूशन देखते हैं। अ, अगर आप हमारे प्रीवियस जो है यानी कि टॉपिक 4 का ही वीडियो यानी कि पार्ट नंबर 1 अगर नहीं देखे हैं तो उसको देख सकते हैं, क्योंकि उसमें हमने एल हॉस्पिटल रूल पे डिस्कस किया था, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन पे। तो ये Limit के जितने भी क्वेश्चंस दिखते हैं ना, बहुत सारे क्वेश्चंस में एल हॉस्पिटल्स रूल जो है अप्लाई होता है, बहुत सारे क्वेश्चंस में स्टैंडर्ड Limit अप्लाई होता है। ठीक है, तो इस जो ये हमारे पास टॉपिक है एल हॉस्पिटल रूल, उसको तो आप अच्छे से कर ही लीजिए, क्योंकि ये पार्ट जो आपका काम आना ही आना है। ठीक है, तो देख लीजिए एल हॉस्पिटल रूल क्या होता है, limit x tends, x tends to a या कोई भी वैल्यूज हो सकती है यहाँ पर। आ, टू फंक्शंस है, उसको जब हम, आ, यहाँ पर डिवाइड कर रहे हैं f x upon g x के फॉर्म में है, तो एल हॉस्पिटल रूल क्या कहता है कि सेम Limit तो सेम रहेंगे, लेकिन इन दोनों का डिफ्रेंशिएशन यानी कि f dash x, f x का डिफ्रेंशिएशन हो गया और जी डैश एक्स। ठीक है, और ये कब अप्लाई होता है, जब 0 अपॉन 0 फॉर्म हो या फिर इन्फिनाइट अपॉन इन्फिनाइट फॉर्म हो। ठीक है, तो सबसे पहला काम तो ये आपको चेक करना होता है। ठीक है, अब देखते हैं इस क्वेश्चन में ऑप्शन फर्स्ट की limit x tends to n tends to infinite n log 1 plus 1 upon n plus 1। आपको ये दिखेगा तो ये तो मल्टीप्लाई के फॉर्म में दिख रहे हैं, तो यहाँ कहाँ 0 अपॉन 0 या इन्फिनाइट अपॉन इन्फिनाइट फॉर्म आ रहा है, नहीं आ रहा है। तो हम एल हॉस्पिटल लगाएंगे लेकिन उससे पहले हम इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे ताकि क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाए। ठीक है, तो कैसे कन्वर्ट करेंगे? तो देखिए limit n tends to infinite as it is है, हमने log one plus one upon n plus one को एज इट इज रखा और n को हम ऐसा लिख सकते हैं, देखिए डिवाइडेड बाय, ठीक है, वन अपॉन एन। इस n को जब हम नीचे लाएंगे तो अपॉन वन अपॉन एन हो जाएगा। तो अब इसमें पुटअप करके देखिए आप Limit इनफाइनाइट अगर मैं पुटअप करूँ, यहाँ इनफाइनाइट रखूंगा तो ये जीरो, लॉग वन हो जाएगा, लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है, यहाँ देखो न्यूमरेटर में जीरो आ गई, और यहाँ पर n tends to infinite यहाँ पुटअप करेंगे तो ये भी जीरो आ गया, यानी कि जीरो अपॉन जीरो फॉर्म आ गया। तो हम एल हॉस्पिटल रूल अप्लाई कर सकते हैं। तो बाय एल हॉस्पिटल रूल क्या होता है, देखिए एल हॉस्पिटल रूल में सबसे पहले न्यूमरेटर का डिफरेंशिएशन, तो log one plus one upon n plus one का डिफरेंशिएशन कर दीजिए आप, ठीक है। तो हमको मिल जाएगा limit n tends to infinite, log का डिफरेंशिएशन क्या होता है, लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स, तो ये पूरा वन अपॉन में आ जाएगा, तो one upon one plus one upon n plus one, और फिर से इसका डिफरेंशिएशन होगा इस पार्ट का, तो क्या होगा, इसका डिफरेंशिएशन कर दीजिए तो होगा one minus one upon n plus one square, ठीक है, इसका डिफरेंशिएशन होगा minus one upon n square, ठीक है, इतना। अब इसके बाद यहां से हम एलसीएम लेके इसको सॉल्व कर लेंगे, तो इसका क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया, देखिए एलसीएम लेके यहां से, तो हमको मिल जाएगा n plus one upon n plus one plus one, ठीक है, ये एज इट इज है और ये भी एज इट इज है, दोनों माइनस माइनस देखिए क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे। आगे अब एन स्क्वायर जो दिख रहा है उसको हमने ऊपर ले गए, ठीक है, ये अपॉन में इसको मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो ये ऊपर चले जाएगा, ऊपर चले गया, यहाँ हमको मिल जाएगा one plus one plus one है, ठीक है, n plus one plus one है, यानी कि एन प्लस टू, तो एन प्लस टू हमने यहाँ लिख दिया। उसके बाद यहाँ पर बचा हुआ है एन प्लस वन, तो यहाँ से देखिए n plus one one time, यहाँ से one time n plus one cancel out हो जाएंगे, तो हमारे पास सिर्फ बचेगा एन प्लस वन, तो हमने यहाँ लिख दिया, ठीक है। अब इन दोनों से क्या करेंगे, हम एन को कॉमन निकाल लेंगे, तो taking n common in this part, तो n one plus one upon n into n, हमने फिर से कॉमन लिया तो one plus two upon n, ये हमारे पास आ गया। तो ये एन एन का मल्टीप्लाई किए हमारे पास आ गया एन स्क्वायर, बाकी सारी चीज़ें वैसी ही है। तो n square n square cancel out, तो बचा one upon one plus one upon n. तो यहाँ पर हमने Limit भी पुटअप कर दिया इन्फाइनाइट, तो क्या आ जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा पोर्शन, ये पोर्शन भी जीरो हो गया, जीरो आ जाएगा। तो ओवरऑल हमको क्या मिल गया, Limit वन मिल गया, ठीक है। तो क्या ये सही है? ऑप्शन वन में यही कहा गया था कि इसकी वैल्यू जो है टेंस टू वन हो रही है, कब, जब एन टेंस टू इन्फाइनाइट होगा, तो ये करेक्ट है, यानी कि ऑप्शन वन जो है हमारा करेक्ट ऑप्शन है। तो बाकी जो ऑप्शंस है सारे ऑप्शन को एल हॉस्पिटल रूल से सॉल्व करना है, ठीक है। सेकेंड ऑप्शन को देखते हैं, इसको भी एल हॉस्पिटल रूल से, ठीक है। तो आपको तो ये एल हॉस्पिटल रूल जो है वो क्लियर हो गया होगा, तो आप सारे ऑप्शंस को आप इजीली सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। इसमें भी मैं बता देता हूँ बेसिकली क्या करना है यहाँ पर।
सेम वही चीज़ इसको हमने नीचे लाया जैसे पिछले पार्ट पिछले क्वेश्चन में ऑप्शन में हमने किया था, ठीक है। तो एल हॉस्पिटल रूल फिर अप्लाई करेंगे, इसका डिफ्रेंशिएशन किया हमने, सेम एज वही आया, ठीक है, अपॉन इसका differentiation minus one upon n plus one whole square, ये दोनों पार्ट कैंसिल हो गए यहाँ पर, तो बचा क्या हमारे पास one upon one plus one upon n plus one. तो यहाँ जब इन्फिनाइट पुटअप करेंगे तो ये पूरा पार्ट इन्फिनाइट हो गया, यानी कि ये पार्ट हमारे पास जीरो हो गया। तो हमको क्या मिला, one plus one plus zero, one upon one plus zero, ठीक है। तो ये क्या हो जाएंगे, वन हो जाएंगे। तो ये भी ऑप्शन करेक्ट है क्योंकि टेंस टू वन कहा गया था किसके लिए, एन टेंस टू इन्फिनाइट के लिए। ये भी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया, ऑप्शन नंबर टू। ऑप्शन थ्री की तरफ जाते हैं, यहाँ भी हमको एल हॉस्पिटल रूल ही लगाना है। तो सेम वही चीज़ इसको हमने नीचे ला लिया वन अपॉन एन स्क्वायर, बाकी सारी चीज़ें वैसी है, ये भी जीरो अपॉन जीरो फॉर्म ही है। तो इसका डिफ्रेंशिएशन किए पहले हमारे पास ये आ गया, अपॉन इसका डिफ्रेंशिएशन किया हमारे पास ये आ गया, ठीक है। अब यहाँ से माइनस माइनस, ये देखो दोनों कैंसिल हो गए, दोनों में माइनस है। अब यहाँ पर हमने एलसीएम लेके इसको सॉल्व किया है, एन ऊपर चले जाएगा और एन प्लस वन यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। फिर ये वाला पार्ट को भी हमने ऊपर ले गए, ठीक है। तो ये एन, ये पार्ट को जो ऊपर ले गए n to the power three को, और यहाँ पर ऑलरेडी एन है तो n to the power four हो जाएगा और टू इसके नीचे रहेगा, ठीक है। और यहाँ बचा हमारे पास एन स्क्वायर और एन प्लस वन ये, ठीक है। अब देखिए यहाँ से एन स्क्वायर और n to the power four है तो टू टाइम्स तो यहाँ से कैंसिल हो जाएंगे, तो हमको मिलेगा एन स्क्वायर, बाकी सारी चीज़ें वैसी हैं, ठीक है। अब यहाँ से एन को हमने कॉमन निकाल लिया, तो टेकिंग एन कॉमन, तो यहाँ पर क्या बचा one plus one upon n, ठीक है। तो यहाँ से वन टाइम एन कैंसिल हो जाएगा तो ऊपर एन बचेगा और नीचे ये पोर्शन बचेगा। अब इसमें Limit रख के देखिए आप, क्योंकि और तो इसको सॉल्व नहीं कर सकते, एन कॉमन नहीं ले सकते, तो इसलिए क्या करेंगे आप इसको वैल्यू पुटअप कर दिए Limit यहाँ पर इन्फाइनाइट, तो ये इन्फाइनाइट हो गया, ये भी इन्फाइनाइट, यानी कि ये पोर्शन जीरो हो गया। तो infinite upon two into one plus zero, तो इन्फाइनाइट अपॉन टू क्या होंगे, इन्फाइनाइट ही होंगे। यानी कि हमको क्वेश्चन में क्या कहा गया था, टेंस टू वन कहा गया था, लेकिन टेंस टू इन्फाइनाइट आ गया, इसलिए ये ऑप्शन जो है वो रॉन्ग ऑप्शन होंगे, ठीक है। नेक्स्ट में जाते हैं फोर्थ में, इसमें भी सेम एज हमको वही चीज करना है एल हॉस्पिटल रूल से। ये इस हमको एन को हमने नीचे ला लिया वन अपॉन एन, तो जीरो अपॉन जीरो फॉर्म ही है ये भी। इसका डिफ्रेंशिएशन किया हमारे पास ये मिल गया, अपॉन इसका डिफ्रेंशिएशन किए तो हमको ये मिल गया, ठीक है। यहाँ से फिर से माइनस माइनस कैंसिल आउट हो गया, यहाँ से एन स्क्वायर को हमने ऊपर ले गया तो एन स्क्वायर और एन स्क्वायर कितना होगा, मल्टीप्लाई होके इसका पावर ऐड हो जाएगा n to the power four, ठीक है। ये टू को हमने सामने लिख दिया और अपॉन जो बचा हुआ है इसको हमने एज इट इज लिख दिया। यहाँ से देखिए यहाँ थ्री टाइम एन है, यहाँ फोर टाइम एन है, तो थ्री टाइम एन यहाँ से कैंसिल हो जाएंगे तो हमको एन बस मिलेगा, बाकी सारी चीज़ें वही है, ठीक है। यहाँ से हमने एक और चीज़ किया है, एन स्क्वायर को कॉमन ले लिया है तो हमारे पास बचेगा one plus one upon n square.
ठीक है, अब ये हमको मिल गया। देखिए यहाँ से वन टाइम एन कैंसिल हो गया तो two upon n one plus one upon n square हमको मिल गया। अब Limit यहाँ पुटअप कर दीजिए इन्फिनाइट, क्योंकि आगे तो सॉल्व होगा नहीं, तो यहाँ हमने इन्फिनाइट रख दिया, यहाँ भी हमने इन्फिनाइट रखा तो ये पोर्शन जीरो हो गया, तो टू अपॉन इन्फिनाइट यानी कि ये क्या होगा जीरो। लेकिन क्वेश्चन में हमको क्या किया गया था, ऑप्शन फोर में टेंस टू वन कहा गया था, लेकिन हमारे पास टेंस टू जीरो आ गया, इसलिए ऑप्शन फोर जो है वो रॉन्ग ऑप्शन होंगे। यानी कि ओवरऑल जो है option one and two option जो है वो हमारा करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, आई थिंक कि आपको ये क्वेश्चन जो है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। तो अब बाकी के क्वेश्चन जो है हमारे डिस्क्रिप्शन से लिंक लेकर आप देख सकते हैं, और जो हमारे इस चैनल के लिए नए हैं वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको बहुत सारे नोट्स, ठीक है, और बहुत सारे क्वेश्चंस के सॉल्यूशन भी मिल सके। और साथ ही हमारे telegram channel को आप ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें आप, आ, क्वेश्चंस को, आ, डिस्कस कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।